नमस्कार, welcome to Sainik institute. तो जैसा कि आप सभी को पता है, आ, जैसे कि फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग आई थी, सेकंड राउंड की काउंसलिंग आई थी, अब थर्ड राउंड की काउंसलिंग की डेट आ चुकी है। और इसी को लेकर कई पेरेंट्स के कॉल्स भी आ रहे थे और कई पेरेंट्स की क्वेरीज भी थी कि किस तरह से हमें थर्ड काउंसिल राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा। तो चलिए देखते हैं किस तरह से आप लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और फर्स्ट राउंड में जिन बच्चों का नहीं हो पाया, सेकंड राउंड में नहीं हो पाया, तो थर्ड में भी होने के चांसेस हैं आपके, ठीक है। तो बाकी आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे ऐसा करता हूं। तो चलिए देखते हैं कि फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जी, यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और सेकंड राउंड की काउंसलिंग का भी प्रोसेस पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर थर्ड राउंड के प्रोसेस की डेट आ चुकी है आप लोगों के सामने, जो कि है 29/4/2023 से शाम 12 बजे से 3/5/2023 तक, मतलब कि 3 मई 2023 तक आप आ, जो काउंसलिंग का प्रोसेस है उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप इसमें अपनी सीट अलॉट कर सकते हैं और उस हिसाब से आपको कॉलेज प्रोवाइड किया जाएगा। और जैसा कि आप लोगों ने देखा था कि फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग हुई, तो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में अप्रॉक्सीमेट 3300 ओवरऑल सीटें थी और सेकंड राउंड तक आते आते जो है आपकी सीटें अप्रॉक्सीमेट 1200 तक सीटें थी, ठीक है। तो अभी भी सेकंड राउंड की काउंसलिंग के बाद भी कई बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने सीट को रिकंसीडर पर रखा है और काफी दूर उनको कॉलेज मिलने के कारण वो नहीं गए। तो इसके कारण अभी भी लगभग 750 सीटें जो हैं वैकेंट हैं, ठीक है। ओवरऑल इंडिया में जो भी Sainik School की सीटें हैं उसमें लगभग 750 सीटें अभी वैकेंट हैं। तो आप लोग थर्ड राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट जरूर करें। इसके अलावा एनएसएस में जो है आपके लगभग 1250 सीटें वैकेंट हैं अभी, तो उसके लिए भी आप चाहें तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसको भी आप अपने जो भी आप कॉलेजेस चूज करते हैं उसमें आप एनएसएस की भी चूज कर सकते हैं। और काफ़ी वैकेंसी अभी मतलब काफ़ी वैकेंट सीटें हैं, तो आप लोग बिल्कुल फिल करें। और नाइन्थ की अगर मैं बात करूं तो नाइन्थ में 137 सीट्स आपकी हैं, जैसा कि मैंने देखा लिस्ट में, सीट मैट्रिक्स में, तो 137 सीट्स हैं। लेकिन किस कैटेगरी में कितनी है इसके लिए आपको सीट मैट्रिक्स को देखना जरूरी है कि किस कॉलेज की सीट कितनी है और किस कॉलेज में किस कैटेगरी में सीट कितनी है। इसके अलावा आपको ये देखना है कि अदर स्टेट में जो सीट्स हैं तो वो किस स्टेट की फिल हो चुकी हैं, वहाँ के लोग क्या अब उसको वहाँ के लिए अप्लाई कर पाएंगे किसी स्टेट के लिए या फिर हो पाएंगे या नहीं, है ना। तो ये बहुत सारी क्वेरीज हैं और थर्ड राउंड के बाद बहुत सारी चीज़ों का यहाँ पर शो किया गया है वेबसाइट पर। तो चलिए देखते हैं, जैसा कि आ, कुछ इंस्ट्रक्शंस थे, जैसे कि यहाँ लेटेस्ट न्यूज में आपको दे रखे हैं, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर थर्ड राउंड की काउंसलिंग के लिए जैसा कि सेकंड राउंड में कहा गया था कि आपको सीट मैट्रिक्स का एलोकेशन देखना बहुत जरूरी है, है ना। तो सीट मैट्रिक्स जब तक आप लोग नहीं देखेंगे तब तक आप अगर राउंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं कि कैसे हमें स्कूल को अलॉट करना है, किस हिसाब से हमें चूज करना है, तो ये जानने के लिए आपको सीट मैट्रिक्स देखना जरूरी है। जैसे कि यहाँ पर दो तीन चीजें देखिए दे रखी हैं, जैसे कि instruction of round three of counseling have been uploaded, kindly the instruction and seat matrix for the school vacant before choice filling registration। यहाँ पर जो चीज मैंने बताई आपको कि चॉइस फिलिंग से पहले आपको सीट मैट्रिक्स को पूरी तरीके से देख लेना बहुत जरूरी है। फिर सेकंड चीज है कि choice filling registration for the third round e counselling will conducted to 29 April 12 hour to 3 PM May 2013 to 14 hour, ठीक है। मतलब 12 बजे से आपकी काउंसलिंग जो है स्टार्ट हो चुकी है आज, मतलब कि 29, 29 ऑफ अप्रैल से, और 13 मतलब कि 13 नहीं सॉरी थर्ड ऑफ मई, थर्ड ऑफ मई 2023 तक दोपहर 2 बजे तक आपकी काउंसलिंग चलेगी। तब तक आप लोग, जो कि 4 दिन का समय है, तो आप लोग इसके बीच में काउंसलिंग का पार्टिसिपेट जो भी चीजें हैं उनको करें और अपनी चीजों को ध्यान से देखें कि कहाँ पर आपके कैटेगरी में कहाँ पर वैकेंट है सीटें, और वहां पर चीजों को फुल करें आप जो भी स्कूल्स हैं आपके, ठीक है। थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा यहाँ पर। और बाकी चीजें यहाँ पर सेम है जैसा कि लिखा हुआ था पहले भी कि अनुरोध है कि माता पिता बार बार मेल ना करें और बार बार कांटेक्ट करने की कोशिश ना करें। जो भी चीजें हैं एसओपी आप ध्यान से पढ़ें, एसओपी को आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। जो भी डाउट्स हैं आपके वो उसके क्लेरिफाई हो जाएंगे। और एसओपी को लेकर मैंने कई बार आप लोगों को बताया भी है, फर्स्ट राउंड में भी एसओपी के लिए काफी जरूरी था, सेकंड राउंड के लिए भी और थर्ड राउंड के लिए भी, क्योंकि सारे जो इन लोगों के मतलब कि आपके रेगुलेशंस हैं वो तो सेम ही हैं, सेम ही चल रहे हैं, और जिस प्रोसेस से किया जाएगा वो भी सेम है। तो आप लोगों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आपको थर्ड राउंड के लिए मेन चीजें जो यहाँ पर दे रखी हैं उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ पढ़ना है और पढ़कर आपको समझ लेना है कि किस तरह से आपको करना है, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं सीट मैट्रिक्स की बात करूंगा आपसे, तो यहाँ पर सीट मैट्रिक्स के लिए आपको जाना होगा स्कूल इंफॉर्मेशन पे। यहाँ पर देखिए चार चीजें आ रही हैं, सीट मैट्रिक्स आ रहा है, school information, school wise cut off और स्टेट वाइज फील्ड वैकेंसीज। तो यहाँ पर दो चीजें को समझना जरूरी है। एक तो सीट मैट्रिक्स, सीट मैट्रिक्स वो है कि जो अभी सेकंड राउंड पूरा होने के बाद जो भी सीटें बची हैं अवेलेबल उनकी पूरी लिस्ट यहाँ पर जारी की गई है जो सीट मैट्रिक्स के अंतर्गत है। और स्टेट वाइज फील्ड वैकेंसी के अंतर्गत है, मतलब कि आपको किस स्टेट के अदर स्टेट का मतलब अदर स्टेट के द्वारा आपको वैकेंसीज कहां कहां की फिल हो चुकी हैं, ठीक है, कहां कहां कर कितनी वैकेंसीज को फिल कर दिया गया है, वो मैं अभी आप लोगों को दिखा रहा हूं।
तो सबसे पहले हम सीट मैट्रिक्स का देख लेते हैं कि सिक्स का जैसे कि बात करें तो जब आप इसको टच करेंगे तो यहाँ पर आपका सिक्स का हो जाएगा। और मैंने ये पहले से ओपन करके रखा था आप लोगों के लिए, क्योंकि वेबसाइट थोड़ा सा धीमे चलती है, ठीक है, धीमे चलती है इसलिए से बहुत टाइम लगता है कभी कभी। जैसे सेकंड राउंड में कई पेरेंट्स की क्वेरीज थी कि वेबसाइट चल ही नहीं रही थी, बहुत ही धीमे चल रही थी, जिसके कारण काउंसलिंग पे पार्टिसिपेट नहीं कर पाए बहुत सारे पेरेंट्स थे। तो इसलिए थर्ड राउंड की काउंसलिंग में आप बिल्कुल भी देरी ना करें और आज ही आप लोग उसको देखें, सीट मैट्रिक्स को समझें, अपनी कैटेगरी से देखें कहां पर वैकेंट हैं सीटें, उस हिसाब से आप चीजों को फिल करें, स्कूल्स को फिल करें, ठीक है। तो यहां पर देखिए मैं दिखा देता हूं, ये फर्स्ट जैसे स्कूल की बात करता हूं तो कलीकरी, ये क्लास सिक्स के लिए है आप लोगों का। यहाँ पर देखिए क्लास सिक्स आप चूज करेंगे, सैनिक स्कूल चूज करेंगे तो आपके सामने ये सीट मैट्रिक्स ओपन हो जाएगा। कलीकरी देखेंगे तो यहाँ पर देखिए होम एससी में टू है, होम ओबीसी में टू है और अनरिजर्व में वन है, other state SC, other state ST, other state OBC, ठीक है। तो इन सब में ऐसे वैकेंसी हैं आप देख सकते हैं। और टोटल काउंट वैकेंसी की अगर मैं बात करूंगा तो ट्वेल्व वैकेंसी कलिकरी में है बॉयज कैटेगरी में। इसी तरह अगर गर्ल्स कैटेगरी में मैं बात करूंगा तो यहां पर अभी तीन वैकेंसी है, ये कैटेगरी वाइज यहां पर फाइंड कर दी गई है। तो इसी तरह देखिए यहां पर नीचे सारे स्कूल्स दे रखे हैं, कलीकरी का दिया हुआ है आपका, कोरुकुंडा का दे रखा है जो कि आंध्र प्रदेश में है, ईस्ट सियांग का दे रखा है, गोलपारा का दे रखा है, गोपालगंज का दे रखा है, नालंदा का दे रखा है। नालंदा में भी आपकी अभी देख सकते हैं आप, आ, नालंदा में आपकी बॉयज की अभी 22 सीट्स हैं और गर्ल्स की 4 सीट्स अभी हैं। कैटेगरी वाइज आप चेक कर सकते हैं किस कैटेगरी में कहां कहां कितनी सीटें अभी बची हुई हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा एनालिसिस आपको करना पड़ेगा, पहले लगभग आधे से एक घंटे बैठ के आपको इसको देखना पड़ेगा कि हमारी कैटेगरी क्या है और उस कैटेगरी में वैकेंसीज, मतलब सॉरी वैकेंसीज नहीं, कितनी वैकेंट सीटें हैं, ठीक है, उसको आपको यहाँ पर चेक करना पड़ेगा। इसी तरह से देखिए यहाँ पर पूरी लिस्ट दे रखी है, 33 स्कूल्स हैं अप्रोक्सीमेट, ये 33 स्कूल पूरे यहाँ पर लिस्ट दे रखी है, कहाँ कहाँ पर सीटें बची हैं, कहाँ कहाँ पर नहीं बची हैं। तो हर स्कूल में लगभग मैं देख रहा हूं जैसा कि बॉयज की कैटेगरी में 10, 15, 20, 25 ऐसी सीटें बची हुई हैं और जो गर्ल्स की हैं वो भी 3 से 4 सीटें अप्रोक्सीमेट हैं हर स्कूल में भी। तो जो भी बच्चे हैं अभी जिनका नहीं हो पाया है सिलेक्शन, तो वो बिल्कुल वैकेंसी सॉरी वैकेंसी नहीं, जो भी वैकेंट सीटें हैं उन पर आप लोग ध्यान जरूर दें और इसको देखें, ठीक है, इसके हिसाब से ही आप लोग फिल करें। इसके अलावा मैं क्लास नाइन का दिखा देता हूं आप लोगों को।
ये क्लास नाइन्थ का है जहां मैं बता रहा था अप्रॉक्सीमेट 137 सीट्स हैं शायद। तो यहाँ पर भी देखिए आपका सीट, यहाँ सिर्फ बॉयज कैटेगरी रहती है और देख सकते हैं आप यहाँ पर आंध्र प्रदेश बॉयज और यहाँ पर home state home S T one seat है, होम ओबीसी टू है, होम डिफेंस वन है, ठीक है, होम ओबीसी अदर ओबीसी टू है, अनरिजर्व अनरिजर्व है अदर कैटेगरी का तो क्या है टू है, और अदर स्टेट डिफेंस वन है, टोटल नाइन है, ठीक है। कलिकरी में अभी कितनी है, लगभग नाइन सीट्स हैं। ऐसे ही कोरुकोंडा है, ईस्ट सियांग है, गोलपारा है, कुंजपुरा है, रिवारी है, नगरोटा है। तो ये देख सकते हैं आप, इस सारी सीट की यहाँ पर वैकेंसीज दे दी गई है वेबसाइट पर। तो ज्यादा आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आप वेबसाइट पर जाएंगे और सारी इंफॉर्मेशन आप यहां से ले सकते हैं। सीट मैट्रिक्स पर जाएंगे और वहां पर आप देखेंगे, आप जहां के लिए भी इच्छुक हो कि हमें इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए, तो वहां पर जाके आप पहले देखें क्या आपकी कैटेगरी में वहां पर अभी सीट बची हुई है। अगर बची हुई है तो आप अपने जब फिल करते हैं कॉलेज की चॉइस में तो उसको कॉलेज को जरूर फिल करें, ठीक है। अब इसके बाद एक मेन चीज ये है मैं बताना चाहूंगा, जो कि कट ऑफ की बात थी। यहां पर school wise vacancy filled in other state category, ठीक है, मतलब कि अदर स्टेट की किस हिसाब से वैकेंसी को फिल किया गया है, ये यहाँ पर हर एक स्कूल का इन्होंने अब जारी कर दिया। जैसे कि लास्ट राउंड में हम देख सकते थे कि इन्होंने एक लिस्ट जारी की थी पूरी, और लिस्ट वाइज समझाया था कि किस किस स्कूल में कितना आ, बच्चे किस स्टेट से सेलेक्ट हुए हैं, और उसके बाद जब काउंसलिंग देखी गई तो वहां पर बच्चे क्या उस स्टेट से भर पाएंगे वहां स्कूल के लिए, तो ये जानना बहुत जरूरी था। तो यहाँ पर इस बार देखिए इन्होंने कैटेगरी वाइज पूरा एकदम अलग स्कूल का कर दिया है कि अदर स्टेट का किस हिसाब से फिल किया गया है। जैसे कि सैनिक स्कूल घोड़ाखाल का मैंने यहाँ पर खोल कर रखा है आप लोगों के सामने, तो यहाँ देख सकते हैं फीमेल कैटेगरी में टोटल अदर स्टेट वैकेंसीज फाइव थी और vacancy can be allotted to a seat, ठीक है, ये वन है, और टोटल वैकेंसी फील्ड है फाइव, फाइव फील्ड हो चुकी हैं, जो कि हैं स्टेट वाइज वैकेंसी फील्ड, कहां कहां से वैकेंसी फील्ड हुई है, किस किस स्टेट से, ये देखिए, एक बिहार से फील्ड हुई है, एक लद्दाख से फील्ड हुई है, एक महाराष्ट्र से हुई है, एक राजस्थान से हुई है और एक उत्तर प्रदेश से हुई है। तो जहां जहां से फील्ड हो चुकी है तो वहां से आई थिंक आप नहीं भर सकते हैं आप लोग ना। अब यहाँ पे घोड़ाखाल का मेल का देख लेते हैं, तो 21 टोटल अदर स्टेट वैकेंसी 21 है यहाँ पर, और vacancy can be allotted to a state 5, ठीक है, टोटल वैकेंसी फील्ड जो कि फील्ड हो चुकी है 9। अब 9 में देखिए कहां कहां से कौन कौन सी फील्ड हुई है, बिहार से 3, दिल्ली एनसीटी से 1, मध्य प्रदेश से 2, मणिपुर से 1, राजस्थान से 1, उत्तर प्रदेश से 1।
तो इस कैटेगरी में यहाँ पर वैकेंसीज फिल हुई हैं। तो आप लोग अगर किसी भी स्कूल का चेक करना चाहते हैं, मान लीजिए यहाँ पर क्लास नाइन का है, मैं किसी और स्कूल का भी एक बार चेक करके दिखा देता हूँ। अगर अमेठी की बात करते हैं तो अमेठी का जैसे हम ओपन करते हैं, साइट बहुत ही धीमे चल रही है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था, ये खुल गया अमेठी का। तो अमेठी में देखिए यहाँ पर भी आपकी फीमेल की फाइव सीट्स थी, जिसमें से vacancy can be allotted to a seat one, total vacancy filled two, जो कि हुई है। स्टेट कौन कौन से हैं, एक बिहार से और एक राजस्थान से। एक बिहार से वैकेंसी फिल हुई है, एक राजस्थान से फिल हुई है, ठीक है। ऐसे ही मेल की अगर बात करेंगे अमेठी की, तो 25 यहाँ पर सीटें थी अदर स्टेट की, जिसमें से सिक्स सीट्स जो हैं वो vacancy can be allotted to a state, मतलब कि स्टेट के द्वारा जो वैकेंसी अलॉट की जाती है, और टोटल वैकेंसी फील्ड तो मतलब 20 जो है वो फील्ड हो चुकी हैं। और जो फील्ड हुई है वो किस किस स्टेट से फिल हुई है ये यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे आंध्र प्रदेश से वन हुई है, बिहार से सिक्स हो चुकी है, हरियाणा से वन हो चुकी है, झारखंड से वन हो चुकी है, कर्नाटक से वन हो चुकी है, मध्य प्रदेश से फोर हो चुकी है और राजस्थान से छह। तो छह चार दस तीन तेरह उन्नीस और बीस, ठीक है, पूरी ट्वेंटी जो है यहाँ पर दिखा रहा है फील्ड, वो फील्ड हो चुकी है। तो यहाँ पर जितने भी स्कूल्स हैं उन्होंने अपना इस तरह अदर स्टेट का कैटेगरी वाइज उन्होंने जारी कर दिया है कि किस स्टेट में कैसे फिल हुई। और जैसे भी आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं थर्ड राउंड में, तो आप बिल्कुल पार्टिसिपेट करें और जरूर से जरूर करें, क्योंकि पूरे होने के चांसेस आपके हैं। अभी 750 अप्रोक्सीमेट वैकेंसीज लगभग बची हुई हैं, तो उन वैकेंसी उनको फिल करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। और काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का जो भी तरीका है वो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है, वो तरीका सेम रहेगा। अगर आप रजिस्टर्ड कर चुके हैं तो आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, आपको सीधे जाना है, ओपन करना है, वहां पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, पासवर्ड जो आप क्रिएट कर चुके हो वो डाल देना है। उसके बाद आप वहां पर जाएंगे, अपने चॉइस को फिल करेंगे और सबमिट कर देंगे। अगर आपने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया है काउंसलिंग में तो आप क्या करेंगे, आपकी ईमेल आईडी जो रजिस्टर्ड की थी फॉर्म भरते समय और जो फोन नंबर रजिस्टर्ड था उसको अपने पास रखना है आपको, उस पर ही आपको एक ओटीपी मिलेगा और ओटीपी के माध्यम से आप पासवर्ड क्रिएट कर पाएंगे, ठीक है। और वो ओटीपी के माध्यम से जब आप पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे तो फिर आकर आपको रजिस्ट्रेशन साइन इन पर जाकर रजिस्ट्रेशन और पासवर्ड डालकर सारे प्रोसेस को आपको फिल करते हुए आगे बढ़ते हुए चॉइस फिल करनी है। और आप एसएस की, एनएसएस की जो भी स्कूल्स हैं उसमें आप फिल कर सकते हैं। देन आफ्टर जो भी अलॉटमेंट में आपका आता है, जो भी स्कूल आपको मिलता है वो आपको डिक्लेयर कर दिया जाएगा।
तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अभी ये काउंसलिंग का जो प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा रहा था, तो यहाँ 3 मई 2023 तक है, दोपहर में 2 बजे तक। सीट एलोकेशन रिजल्ट भी ये समझ लीजिए एक दो दिन में आ जाएगा। जैसे कि 3 में कंप्लीट हो रहा है तो 4 या 5 तक आपका ये प्रोसेस भी कंप्लीट हो जाएगा और इसमें ज्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि अब जो आयोग है वो काफी फास्ट काम कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं 27 को कंप्लीट हुआ है और 29 को आपकी थर्ड काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है। ठीक है, तो हमारे द्वारा दी गई सूचना आप लोगों को कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करते रहें। और कोई भी अगर नई अपडेट आती है तो मैं लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित होऊंगा। Thank you.